वेलकम बच्चों। बच्चों, आप लोगों ने Nachiketa का नाम सुना होगा। हो सकता है बहुत सारे बच्चे नहीं जानते होंगे उसके बारे में, लेकिन Nachiketa बहुत कम उम्र में उन्होंने बहुत ही ज्ञान प्राप्त कर लिया था। वे धर्मगुरु के रूप में लोगों को शिक्षा देते थे, धर्म के बारे में बतलाते थे। तो इससे संबंधित यह चैप्टर है। तो आइए आज हम लोग इसको पढ़ेंगे, देखते हैं यह कौन सा चैप्टर है। यह चैप्टर 10 है। यह क्लास 5 की इंग्लिश बुक है और इस चैप्टर का नाम है Nachiketa. उन्हीं के नाम से चैप्टर का नाम दिया गया है। तो आइए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। मैं हूं दुलार चंदा, स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए वीडियो में। तो आइए हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। Once upon a time there was a king. एक बार की बात है कि एक राजा था। The name of the king was Vajashrava, और उस राजा का नाम वाजश्रवा था। He had a loving son named Nachiketa. उनका एक बहुत ही प्यारा पुत्र था जिनका नाम Nachiketa था। Nachiketa was kind hearted. Nachiketa बहुत ही दयालु हृदय का था। He was obedient and determined. He was obedient and determined. वह बहुत ही आज्ञाकारी और दृढ़ निश्चय वाला था। King Vajashrava was performing a yajna. राजा वाजश्रवा एक यज्ञ करवा रहे थे। It continued for a fortnight. यह एक पख चलने वाला था। एक पख मतलब होता है 15 दिन, 2 सप्ताह। The purpose of the yajna was to please God. इस यज्ञ का उद्देश्य यह था कि भगवान को प्रसन्न किया जाए। Many priests performed this yajna. बहुत सारे पुजारी पंडित इस यज्ञ में भाग ले रहे थे। The king had to give away all his dear and near belongings in charity to make it successful. राजा इस यज्ञ को सफल करने के लिए वे वचनबद्ध थे कि वे अपने सबसे नज़दीकी और सबसे प्यारी चीज़ को दान करेंगे। Nachiketa was assigned the work of charity. Nachiketa को दान के कार्य को सौंपा गया, उनको देख रेख दिया गया। He went to watch the charity. वे दान के कार्य को देखने के लिए वहां पहुंच गए। Priests were being given old and barren cattle. पुजारियों को वृद्ध पशु, वृद्ध गायें और बांझ गायें जो थी, जिनका कोई बच्चा नहीं था, वैसे पशुओं को दान में दिया जा रहा था। Nachiketa was surprised at it. Nachiketa ये चीज़ देखकर आश्चर्यचकित हो गए। He asked one of the ministers. वे एक मंत्री को बोले, Why are you giving old cattle to the priests? कि आप इस प्रकार के वृद्ध कैटल, वृद्ध गायों को आप पुजारियों को क्यों दे रहे हैं? The king had ordered me to do so. राजा ने हमें इस प्रकार की आज्ञा दिया है। What will the priest do with this cattle? इस प्रकार के वृद्ध गायों को पुजारी लोग क्या करेंगे? इसके आगे दिया हुआ है, they will feed the cattle but they will not get milk from them. वे सिर्फ इनको खिलाएंगे और इनसे उन लोगों को कोई दूध प्राप्त नहीं होगा। It will be a burden for them, यह तो उनके लिए बोझ हो जाएगा। Yes you are right but we can do nothing. कि आप सही कह रहे हैं लेकिन हम लोग कुछ नहीं कर सकते। We have to obey the order of the king. हम सिर्फ राजा की आज्ञा का पालन कर सकते हैं। Stop giving this cattle to the priest. कि इस प्रकार के जानवरों को आप देना बंद कर दीजिए। I am going to meet the king. मैं जा रहा हूँ महाराज से मिलने के लिए। Nachiketa went to his father. Nachiketa अपने पिता के पास चले गए। His father asked him, उनके पिता ने उनसे पूछा, did you see the work of charity? क्या तुमने दान के कार्य को देखा? Yes, I had gone there but I return immediately. Nachiketa बोल रहा है कि हाँ मैंने देखा, मैं वहाँ गया था, देखा और तुरंत वापस आ गया। Why did you return? कि तुम वापस क्यों आ गए? I did not like the work of charity. मुझे दान का कार्य पसंद नहीं आया। What was the problem there? वहाँ क्या समस्या थी? The priest were being given old cattle. पुजारियों को वृद्ध गायें दी जा रही है। I had told the ministers to do so. ऐसा करने के लिए मंत्रियों को मैंने ही कहा है। Father, you should give your near and dear belongings in charity. पिताजी, आपने ये वचन दिया था कि आप सबसे नज़दीकी और अपने सबसे प्यारे चीज़ को दान करेंगे। That is right. कि हाँ यह सही है। Who is the dearest for you? तो फिर आपके लिए सबसे प्रिय वस्तु क्या है? Of course you are the dearest my son. निश्चित रूप से मेरा सबसे प्रिय तुम हो मेरे पुत्र। Why do you not give your son in charity? आप अपने पुत्र को दान में क्यों नहीं दे देते? What are you saying? ये तुम क्या कह रहे हो? If you want to make the yagya successful you should give your son in charity. अगर आप चाहते हैं कि यज्ञ सफल हो तो आपको अपने पुत्र को दान के रूप में दे देना चाहिए। The king was busy. राजा व्यस्त था। He became irritated and angry at Nachiketa's word. वह Nachiketa के बातों को सुनकर परेशान हो गया और गुस्सा आ गया उसे। He said, और उसने कह दिया, I give you to Yama, कि मैं तुम्हें मृत्यु को दान करता हूँ। Nachiketa touched the feet of his father and started his journey to Yamaloka.
Nachiketa इन बातों को सुनकर जब उनके पिता ने उनको आदेश दिया तो वह अपने पिता के पाँव को छूता है और उनसे आज्ञा लेकर अपनी यात्रा में निकल जाता है, यमलोक की यात्रा में निकल जाता है। He reached Yama's abode. वह यमराज के निवास स्थान पर पहुंच जाता है। The guard at the gate stopped Nachiketa. वहाँ गेट पर जो गार्ड खड़े थे उन्होंने Nachiketa को वहाँ पर रोक लिया। Nachiketa सेड, फिर Nachiketa ने कहा, I have come to meet Lord Yama. मैं यमराज से यहाँ पे मिलने के लिए आया हूँ। Let me go inside, कि मुझे अंदर जाने दो। The guard said, रक्षक ने कहा, no one is allowed to enter without permission. बिना आज्ञा के किसी को भी अंदर जाने की अनुमति नहीं है। Please inform him about me. कृपया करके मेरे बारे में उन्हें सूचित कीजिए। Lord Yama is not here, he will return after 3 days. Lord Yama is not here, he will return after 3 days. महाराज यम यहाँ पे अभी नहीं हैं, वह 3 दिन बाद वापस लौटेंगे। I shall wait here for him. मैं यहीं उनका इंतजार करूँगा। Nachiketa stood there on one leg for 3 days. Nachiketa एक टांग पर 3 दिन तक खड़े रहे। When Yama return he saw a young boy waiting for his arrival at the doorstep. जब यमराज वापस लौटे उन्होंने देखा एक युवा लड़का उनके दरवाजे पर उनके आने का इंतजार कर रहा है। He asked, उन्होंने पूछा, what are you doing here, कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। I am waiting for you, मैं आपका इंतजार कर रहा हूँ। When have you come here, तुम यहाँ कब आए हो। I have come here before 3 days, मैं यहाँ 3 दिन पहले आया हूँ। What did you eat to survive for 3 days, तुमने स्वयं को जिंदा रखने के लिए 3 दिन तक क्या खाया। I enjoyed all your good deeds which gave me energy to wait here. मैं आपके सभी अच्छे कार्यों को याद करता रहा और उससे आनंदित होता रहा और इसी से मुझे आपके इंतजार करने की ऊर्जा मिलती रही। You are very wise, तुम बहुत ही बुद्धिमान हो। I am pleased with your answer, मैं तुम्हारे इस उत्तर से बहुत ही खुश हूँ। Tell me the cause of your coming here, कि बताओ तुम किस कारण यहाँ पे आए हो। My father ordered me to do so, मेरे पिताजी ने मुझे ऐसा करने के लिए कहा। Your life is very long, तुम्हारा जीवन काल बहुत ही लंबा है। You will have to go back on the earth, तुम्हें पृथ्वी में वापस जाना पड़ेगा। You waited here for 3 days, I shall grant you 3 boons. तुम 3 दिन तक मेरा यहाँ इंतजार करते रहे, इसके लिए मैं तुम्हें 3 वरदान दूंगा। For the first boon Nachiketa said, प्रथम वरदान के लिए Nachiketa ने कहा, my father should not be angry when I return my home. जब मैं वापस घर जाऊं तो मेरे पिताजी मुझ पर गुस्सा ना हो। Yama granted the first wish, और पहला वरदान यमराज ने उन्हें दे दिया।
For the second boon Nachiketa said, दूसरे वरदान के लिए Nachiketa ने कहा, I want to know about the creation of this world. मैं इस संसार की उत्पत्ति के बारे में जानना चाहता हूँ। Yama explain the creation of this world. और यमराज ने पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में उनको वर्णन करके बतलाया। For the third boon Nachiketa said, तीसरे वरदान के लिए Nachiketa ने कहा, I want to know the truth about life after death. मैं मृत्यु के बाद के जीवन की सच्चाई के बारे में जानना चाहता हूँ। Yama said, you should ask for anything else. Yamraj ने कहा कि तुम्हें इसके अलावा और कोई दूसरी चीज़ पूछनी चाहिए। You may ask for wealth, power और lordship of the whole world. तुम पूरी दुनिया की कोई धन संपत्ति या शक्ति या स्वामित्व के बारे में पूछ सकते हो। You shall grant your wish right now. मैं तुम्हारी इस प्रकार की इच्छा को अभी पूरा कर दूंगा। Nachiketa सेड, Nachiketa कहता है, you have just told me about the world. आपने मुझे इस संसार के बारे में बताया। One day even this world will come to an end. एक दिन यह संसार नष्ट हो जाएगा। What will I do then? फिर मैं क्या करूँगा? They will satiate my senses only for a while. ये चीज़ें सिर्फ थोड़ी देर के लिए मुझे प्राप्त हो सकेगा। यमा सेड, यमराज कह रहे हैं, no one will answer your question. कोई भी तुम्हारे प्रश्नों का जवाब नहीं देगा। It is a secret, यह एक रहस्य है। Nachiketa सेड, Nachiketa कहता है, but you know this secret, लेकिन आप इस रहस्य को जानते हैं। If you want to grant me the third boon you should satisfy my query. अगर आप मुझे तीसरा वरदान देना चाहते हैं तो मेरे प्रश्नों का उत्तर देकर आप मुझे संतुष्ट कीजिए। Having seen Nachiketa's insistence, Yama had to grant him the third boon. Nachiketa के हठ को देखकर यमराज उन्हें तीसरा वरदान देने के लिए तैयार हो गए। Nachiketa received the highest knowledge of the universe. Nachiketa ने ब्रह्मांड के सबसे उच्च ज्ञान को प्राप्त किया। This knowledge made him free from any kind of sorrow. इस ज्ञान के द्वारा Nachiketa सांसारिक दुखों से आज़ाद हो गया। अब उन पर सांसारिक दुखों का कोई भी असर नहीं होने लगा। When he return to his father he was embraced by father. जब वे अपने पिताजी के पास लौटे तो उनके पिताजी ने उन्हें गले से लगा लिया। His father gave all his precious things to the priest in charity. उनके पिता के पास जो भी कीमती वस्तुएं थी उन सबको उसने चैरिटी में, दान में पुजारियों को दे दिया। और यहाँ पे इस तरह से ये कहानी समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है।
ये है इस चैप्टर का क्वेश्चंस, आंसर दिस क्वेश्चंस। यहाँ पे और 2 नंबर में दिया हुआ है हु सेड टू होम, किसने किससे कहा। और इसके आगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 दिया हुआ है एस नो, इसमें एस नो लगाना है। और क्वेश्चन नंबर 4 में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, वर्ड्स चुन कर भरना है। और क्वेश्चन नंबर 5 में अपोजिट वर्ड्स लिखना है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 6 में कुछ ग्रामेटिकल क्वेश्चन दिया हुआ है जो ऑप्शन से चुनकर भरना है। तो आइए मैं आपको इन सब का आंसर बना के दिखाता हूँ। ये है चैप्टर 10 का question answer. Answer this question, who was Nachiketa? Nachiketa was the son of the king Vajashrava. What was the purpose of the yagya? The purpose of the yagya was to please God. Why was Nachiketa surprised? Nachiketa was surprised because the priests were being given old and barren cattle. What did Nachiketa suggest to make the yagya successful? Nachiketa suggested his father to make yagya successful that he should give his son in charity. Why had Nachiketa to wait for Yama? Nachiketa had waited Yama because he was to return after 3 days. Who told Nachiketa to go back on the earth? Lord Yama told him that he would have to go back on the earth. Question number 3, write yes or no. इसमें डायरेक्ट आंसर दिया गया है, यस और नो यहाँ पे लिख दिया गया है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में फिल इन द ब्लैंक्स दिए हुए वर्ड से भरने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे डायरेक्ट इसका आंसर दे दिया गया है, आप यहाँ से अपने बुक में भर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 5 में अपोजिट वर्ड लिखने के लिए कहा गया है, तो मैंने डायरेक्ट उसका अपोजिट कर दिया है, उसका अपोजिट वर्ड लिख दिया है, आप यहाँ से देख के लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में मैंने डायरेक्ट वो प्रीपोजिशन लिख दिया है जो आंसर है, और इसको देखकर आप उसमें भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर इसमें नहीं दिया गया है, जो वीडियो में दिखाया गया है 2 में, तो उसमें जो कुछ भी भरा हुआ है वो सही है, आप वहाँ से उसका आंसर ले सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाती है। और अगर हमारे वीडियो से आपको थोड़ा भी मदद मिलता है तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।